आज के इस प्रेस वार्ता में हमारे साथ उपस्थित बिहार विधान परिषद के सदस्य जीवन जी, प्रदेश के उपाध्यक्ष सिद्धार्थ शंभू जी, प्रदेश के मीडिया के हमारे प्रमुख अशोक भट्ट जी, सभी मीडिया के बंधुगण, आज का ये जो प्रेस वार्ता है मुख्य रूप से माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो लगातार बिहार के युवाओं को ठगने का काम कर रहे थे और आज सरकार के बनने के पूरे 10 महीने होने जा रहे हैं और इस 10 महीने की अवधि में तेजस्वी यादव ने जो अपने घोषणा पत्र में, आरजेडी के घोषणा पत्र में था कि 10 लाख नौकरी का जो रेवड़ी बांटा था उन्होंने, आज बिहार की जनता और बिहार का युवा उनसे इस पर हिसाब चाहता है कि पिछले 10 महीने में 10 लाख में आपने कितनी नौकरियां दी। जो पहले ही कैबिनेट से कहा था कि हम 10 लाख नौकरियों की हस्ताक्षर करेंगे, उसके बाद कम से कम हर महीने 2 कैबिनेट और इसके हिसाब से सोचिए तो 20 से अधिक कैबिनेट हो चुके होंगे, पर 20 कैबिनेट में भी 10 लाख नौकरी का सिग्नेचर नहीं हो पाया। ये तेजस्वी यादव की नाकामी दिखती है और बहुत स्पष्ट है, उन्होंने अपने लिए तो रोजगार उत्पन्न कर लिया पर बिहार के युवाओं को रोजगार देने का जो वादा किया था वो पूरी तरह से वादा खिलाफी दिख रहा है। साथ ही साथ पिछले वर्ष आपने देखा था कि 15 अगस्त को माननीय मुख्यमंत्री जी जो पहले कहे थे कि 10 लाख नौकरी का खजाना में से पैसा कहाँ से आएगा, जब तेजस्वी यादव ने विषय उठाया था, और अब 15 अगस्त को माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि नहीं, मैं 10 नहीं 20 लाख नौकरी दूंगा। तो माननीय मुख्यमंत्री जी, आपको बिहार के युवाओं को बताना चाहिए कि 10 महीने में आपने कितनी नौकरियां दी 20 लाख में, और आने वाले कुछ और महीने जो आपके सरकार के बचे हैं उसमें आपके नौकरी देने का क्या रोड मैप है। क्योंकि पूरी तरह से बिहार के लोगों को आपने लटकाने का, भटकाने का काम किया है। और मेरा ये मानना है कि जिस प्रकार से अभी शिक्षकों के विषय पर, युवाओं के रोजगार के विषय पर हम लोगों ने आंदोलन का तिथि तय किया है, 13 जुलाई को पूरी तरह से विधानसभा मार्च में हजारों की संख्या में बिहार के लोग आने वाले हैं। मुख्यमंत्री जी, ये स्पष्ट रूप से भाजपा की आपको चुनौती है कि 13 तारीख के पहले आप रोड मैप बताइए, नहीं तो भाजपा के कार्यकर्ता और बिहार की जनता आपको घेरने का काम करेगी। क्योंकि जिस प्रकार से आप लगातार एक गैंग बनाकर इस देश में, इस राज्य की जनता की चिंता को छोड़कर, इस राज्य की जो स्थिति है चाहे वो अराजकता की सरकार चल रही हो, चाहे लॉ एंड ऑर्डर का विषय हो, चाहे डेवलपमेंट का विषय हो, किसी पर उनका ध्यान नहीं है और ध्यान केवल एक ही विषय पर है, कैसे हम देश के प्रधानमंत्री बन जाएं, और दूसरे व्यक्ति का ध्यान में है कैसे हम राज्य के मुख्यमंत्री बन जाएं। तो बिहार की जनता आपको देख रही है और 13 मार्च को जहां एक नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी के दर्जा का विषय पर और 10 लाख युवाओं के नौकरी के विषय पर ये विधानसभा मार्च होने जा रहा है, उसके पूर्व इस सरकार को हम चुनौती देते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, अगर आप उसके पहले रोड मैप नहीं तय करते हैं, उसके पहले आप निर्णय लेते हुए नहीं दिखते हैं, तो सड़क से सदन तक भारतीय जनता पार्टी आपकी सरकार को तो घेरेगी ही और जनता के इस मुद्दे को पूरी तरह से सरकार के खिलाफ एक जबरदस्त विरोध का एक प्रदर्शन आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जिस बीपीएससी के माध्यम से एग्जाम की चर्चा माननीय मुख्यमंत्री जी और उनके शिक्षा मंत्री ने की है, वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि शिक्षा मंत्री और उनका विभाग तो किस स्वरूप में काम कर रहा है वो आप देख ही रहे हैं कि एक मंत्री को उसके के आप सचिव को हटाया जाता है और आप सचिव प्रधान सचिव उसके आप सचिव को हटाते हैं। तो इतना दुर्भाग्यपूर्ण क्षण जिस शिक्षा विभाग में मंत्री और प्रधान सचिव में ही नहीं पटे, वो विभाग का क्या स्थिति है वो आप समझ सकते हैं। और उस विभाग के दृष्टि से जो इस परिस्थितियां बनी है कि आज बिहार में शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह चौपट है। शिक्षकों के विषय को जो गंभीरता से चर्चा होनी चाहिए थी, किसी विषय पर सरकार की चिंता नहीं है, किसी भी स्तर पर उनसे कोई चर्चा नहीं हो रही है। कई समस्याएं रही हैं शिक्षकों की, उन विषयों पर माननीय मुख्यमंत्री जी तो सुनना तो दूर, वर्तमान के जो शिक्षा मंत्री हैं वो भी दूसरे काम में लगे हुए हैं। और सबसे बड़ी बात, इस पूरे विषय को जो भटकाने का काम माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया है कि जिस बीपीएससी का हवाला दिया था गुणवत्ता की बात, हम स्पष्ट रूप से कहते हैं कि आपने दो दो बार शिक्षकों का अर्हता का परीक्षा लिया, दूसरे राज्यों में उसी अर्हता के आधार पर शिक्षक की नियुक्ति होती है, उसको राज्यकर्मी का दर्जा मिलता है, लेकिन अपने राज्य में आप उसको भी किनारे किए हुए हैं। और सबसे बड़ी बात, अब आप गुणवत्ता की बात करने आए हैं जब बीपीएससी के माध्यम से, उस बीपीएससी में 1,76,000 करीब जो वैकेंसी की बात आई थी, उसमें से 1,90,000 आवेदन आते आते उसका पूरा साइट क्रैश कर जाता है। उस बीपीएससी की इतनी क्षमता नहीं है कि इतने बड़े एग्जाम को ले पाए। केवल मुख्यमंत्री जी ने दबाव देकर उस बीपीएससी को राजी कराया है, जिसका स्पष्ट रूप से है कि बीपीएससी को एक साल में जो उसकी अपनी क्षमता का सिस्टम है वो 20,000 से भी कम लोगों का नौकरी लेने का है। अब उसे आप उम्मीद करिए कि 2 लाख लोगों को नौकरी देने का, तो कहीं ना कहीं उसका सिस्टम तो क्रश करेगा ही। और माननीय मुख्यमंत्री जी जानते थे ये सारी बात पर, फिर भी उन्होंने इसको भटकाने का काम किया, लटकाने का काम किया, क्योंकि उनको मालूम है कि 2024 तक और 2025 तक इस मामले को हम लटका के रखेंगे तो इसके आधार पर राजनीति रोटी सेक पाएंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट उनको चेतावनी देती है कि आप इस मुद्दे को अब भटका नहीं सकते हैं। हम बिहार की जनता के साथ इस विषय पर खड़े हैं, बिहार के शिक्षकों के साथ इस विषय पर खड़े हैं, बिहार के युवाओं के साथ इस विषय पर खड़े हैं और हम इस आंदोलन के रूप में आपकी सरकार को घेरेंगे और स्पष्ट रूप से सड़क से सदन तक आपको इसकी आक्रोश देखने को मिलेगा।
कोई सवाल?
हो गया। विषय सुना नहीं। 13 तारीख को गांधी मैदान से हजारों की संख्या में हम कह रहे हैं, लेकिन शायद सरकार को अंदाजा हो जाएगा कि वो संख्या कितनी बड़ी होगी, क्योंकि आपने बिहार के युवाओं को ठगने का काम किया है। तो बिहार का युवा आने को तैयार खड़ा है और बिहार के शिक्षक जिसको आपने इतने दिनों तक लटका के रखा है वो भी तैयार खड़ा है। तो 13 तारीख को विधानसभा मार्च होगा, गांधी मैदान से हम विधानसभा की ओर बढ़ेंगे।
शिक्षक अभ्यर्थी वाला भी शिक्षक
और शिक्षक अभ्यर्थियों को भी जिस प्रकार से हमेशा लगातार उनके एग्जाम लेने की दोबारा जो बीपीएससी के बात आ रही है, मेरा मानना है कि अभी तक जितने बड़े पैमाने पर शिक्षक अभ्यर्थियों को एग्जाम देने का आवेदन देना चाहिए था, उन लोगों ने नहीं देकर स्पष्ट रूप से अपना विरोध दर्ज किया है और 11 तारीख को उनका भी प्रदर्शन होने जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इस सरकार को अब सड़क पर घेरने की तैयारी शुरू हो गई है।
आप सब साथ में आएंगे?
निश्चित रूप से हम सब साथ में आएंगे। हम बिहार के युवाओं को रोजगार देना चाहते हैं। तेजस्वी यादव अपना रोजगार लेकर विदेश प्रवास पर हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद।